Hello students, आज हम NCERT exercise करेंगे। तो आप अपनी NCERT की बुक अपने सामने रखना, ठीक है। तो फर्स्ट जो क्वेश्चन है, फर्स्ट न्यूमेरिकल है, है ना। तो फर्स्ट न्यूमेरिकल क्या है, मैं एक बार पढ़ देती हूँ। An athlete completes one round of circular track of diameter 200 metre in 40 second, ठीक है। तो वो क्या कह रहा है, एक एथलीट है जो कि सर्कुलर पाथ है जिसका कि डायमीटर कितना है, 200 मीटर है, ठीक है। अब वो कह रहा है कि सर्कुलर ट्रैक में जो डायमीटर 200 मीटर है तो उसको वो 40 सेकेंड में कंप्लीट कर रहा है। क्या एक चक्कर वो 40 सेकेंड में कंप्लीट कर रहा है। पहले क्वेश्चन को ध्यान से समझो, ठीक है। What will be the distance covered and displacement at the end of 2 minute 20 second. Two, पहले तो आपको ये पता लगाना पड़ेगा कि 2 मिनट 20 सेकेंड में वो कहाँ पहुँचा, ठीक है। तो आपको डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस दोनों ही बताना है, ठीक है। तो सबसे पहले ये क्या है, सेंटर हो गया, ओ हो गया कि नहीं हो गया। तो रेडियस ऑफ ट्रैक, जो रेडियस ऑफ ट्रैक ये डायमीटर है, तो रेडियस निकालेंगे तो रेडियस कैसे निकल जाएगी, 200 अपॉन 2 इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, टू वन जा टू जीरो जीरो, कितना आ गया रेडियस, 100 मीटर आ गया। अब आपको पता है कि जो एक राउंड है वो कंप्लीट कर रहा है कितने सेकंड में, 40 सेकंड में, ठीक। तो आपको क्या लिखना पड़ेगा, राउंड्स कंप्लीटेड इन 40 सेकेंड। आपको पता है 40 सेकेंड में कितना कर रहा है क्योंकि ये क्वेश्चन में दिया हुआ है, है ना। तो अब, अब आपको कैसे निकालोगे, आपको कितने टाइम का निकालना है, 2 मिनट 20 सेकेंड का निकालना है, है ना। तो ये क्या करोगे, rounds completed, completed in 2 minute 20 second, ठीक है। दैट इज क्या आ जाएगा आपका आंसर, 140 सेकेंड। 2 मिनट को किसमें चेंज कर दोगे, 2 मिनट को चेंज करोगे सेकंड में, तो 2 मिनट को सेकंड में चेंज करने के लिए क्या कर दिया आपने, 2 मल्टीप्लाई 60, तो प्लस 20 सेकंड, तो कितना आ गया ये 120 प्लस 20, कितना आ गया 140 सेकेंड, ठीक है। तो 140 second rounds completed in 2 minute 20 second, 140 second equals to कितना, कैसे निकालोगे, 140 राउंड्स आपको निकालने हैं, राउंड्स कंप्लीटेड इन, ये आप इसको क्या ब्रैकेट में लिख सकते हो या इसको रफ में भी कर सकते हो, ठीक है। 140 अपॉन कितना, 4, ठीक है।
One forty upon forty equals to क्या आ जाएगा, ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल हो गया, ठीक है, आपको पता है फोर थ्री जा ट्वेल्व पॉइंट टू बचा तो फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो कितना आ गया थ्री पॉइंट फाइव। कितने राउंड आ गए, कितने राउंड कंप्लीट किए उसने, थ्री पॉइंट फाइव राउंड कंप्लीट किए एथलीट ने, ठीक है। तो आपको क्या निकालना है, डिस्टेंस कवर्ड निकालना है। तो डिस्टेंस कवर्ड कैसे निकालोगे, फॉर्मूला आपको पता है। डिस्टेंस कवर्ड निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये ए, वन चक, ए, जो वन राउंड उसने कंप्लीट किया वो किसके बराबर किया, स-, ये जो सर्कुलर पाथ है, सर्कुलर पाथ का जो आउटर लेंथ होती है वो कैसे निकलता है, सरकमफ्रेंस से, सरकमफ्रेंस से ही तो निकलता है। आपने ज्योमेट्री में भी पढ़ा होगा कि सर्कुलर पाथ की जो आउटर लेंथ को अगर निकालोगे तो वो क्या होती है, सरकमफ्रेंस होती है। सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला सबको पता है कितना होता है, टू पाई आर होता है, है ना। तो डिस्टेंस कवर्ड इक्वल्स टू कितना, कितना राउंड किया है, थ्री पॉइंट फाइव राउंड किए, मल्टीप्लाई क्या आ गया, सरकमफ्रेंस, है ना, सरकमफ्रेंस। अब three point five into two pi R, okay. अब थ्री पॉइंट फाइव मल्टीप्लाई, अब इसको क्या कर दो, टू मल्टीप्लाई ट्वेंटी, पाई का वैल्यू जो होती है ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, ये कट जाएगा इसलिए मैंने सेवन रखा, नहीं तो इसकी वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर भी रख सकते हैं। और मल्टीप्लाई आर, आर कितना है, अभी हमने निकाला था हंड्रेड मीटर, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लो, थ्री कितना होता है, सेवन, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव होता है, लेकिन ज़ीरो पॉइंट लग जाएगा, है ना, डेसिमल पहले लग जाएगा। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, क्या हो जाएगा, zero point five multiply two two जा फोर, टू टू जा फोर मल्टीप्लाई हंड्रेड, ठीक है। इसका डेसिमल हटाया, ये लगाया, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कैंसिल हो गया, फाइव से इसको मल्टीप्लाई करो, फाइव फोर जा ट्वेंटी, ठीक है, टू फाइव फोर जा ट्वेंटी हो गया, और ये ज़ीरो यहाँ लग गया, तो ये क्या हो गया, डिस्टेंस कवर कितनी हुई, टू, टू थाउजेंड टू हंड्रेड। तो डिस्प्लेसमेंट भी तुम्हारी कितनी हुई, two hundred, two thousand two hundred metre भी, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट जो न्यूमेरिकल है वो भी पहले क्वेश्चन को ध्यान से सुनना, समझना, उसके बाद आंसर करना। तो आंसर नंबर टू में जो है क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन पढ़ लो, एनसीईआरटी की बुक अपने सामने रख के फिर करना। Joseph jogs from one end A to the other end B, ठीक है। जो जोसेफ था वो कहाँ गया, वन एंड यहाँ से गया अदर एंड दूसरी जगह पे गया, ठीक है, यहाँ से गया यहाँ, ये कौन सा पॉइंट है, ए पॉइंट है, ठीक है, और ये कौन सा पॉइंट है, बी पॉइंट है, ठीक। तो स्ट्रेट 300 मीटर रोड कितनी है, ये 300 मीटर रोड है। ये पूरी जो डिस्टेंस है वो कितनी है, ध्यान से देखो, ये है 300 मीटर रोड है, ए पॉइंट से लेकर बी पॉइंट तक की डिस्टेंस, ठीक है। अब ध्यान से क्वेश्चन सुनो, वो क्या कह रहा है, 2 मिनट 30 सेकेंड, ठीक है, उसने किस, कितने मिनट में कवर करी, कितना टाइम में कवर करी, 2 मिनट 30 सेकेंड में कवर करी। एंड देन यहाँ से लेके यहाँ गया, और कितने टाइम में गया वो, यहाँ से लेके यहाँ गया वो 2 मिनट 30 सेकेंड में, ठीक है। उसके बाद then turns around and jogs 100 metre back to point C, मतलब वो यहाँ से गया, जॉगिंग करते हुए गया, ए पॉइंट से बी पॉइंट में गया, उसने टाइम कितना लिया, 2 मिनट 30 सेकेंड लिया। बट उसने क्या किया, बी पॉइंट से जब वो वापस आया था, यहाँ से 100 मीटर तक पहुँचा, कितने में, 100 मीटर इसमें सी पॉइंट, ये कौन सा पॉइंट है, सी पॉइंट, ठीक है। C point is another 1 minute, और उसने यहाँ इतना, यहाँ से यहाँ पहुँचने में 2 मिनट 30 सेकेंड लिए, और बी से सी में पहुँचने में कितना लिया, 1 मिनट लिया, ठीक है। What are Joseph's average speed and velocity in jogging from A to B and A to C. A to B भी आपको निकालना है, ए टू सी भी निकालना है, ठीक है। तो आपको ये समझ में आ गया होगा, ये 100 है तो पूरा क्या है 300, इतना क्या है 100 है, तो ये बाकी कितना बचा आपका, ये कितना बचा 200 मीटर बचा कि नहीं बचा, ये हो गया, ठीक है। अब देखो ए पार्ट में आपको क्या निकालना है, from A to B, from A to B, ठीक है। डिस्टेंस का वन हमें पता होना चाहिए, डिस्टेंस क्या है, डिस्टेंस, डिस्टेंस कवर्ड जो है वो डिस्प्लेसमेंट है, यहाँ से यहाँ तक गया, यहाँ से यहाँ तक इसकी डिस्प्लेसमेंट इतनी हो रही है, हो रही है कि नहीं, तो डिस्टेंस कवर्ड इक्वल्स टू किसके बराबर हो रही है, डिस्प्लेसमेंट के बराबर हो रही है, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस समझ में आ रहा है ना, तो ये कितना है, 300 मीटर, ठीक है। टाइम टेकन आपको दिया हुआ है, इसको टाइम टेकन 2 मिनट 30 सेकेंड, इसको हम किस में चेंज कर देंगे, सेकेंड में चेंज कर देंगे। 2 मल्टीप्लाई मिनट को सेकेंड में चेंज करने के लिए 60 से मल्टीप्लाई पर प्लस ये 30 सेकेंड, ठीक है। ये किसमें चेंज हो गया, सेकेंड में चेंज हो गया। 2 सिक्स जा 12, 120 प्लस 30 आपका कितना आ गया, ये 150 सेकेंड, ओके।
अब आपको क्या निकालना है, एवरेज स्पीड। स्पीड भी सेम होगी, वेलोसिटी भी सेम होगी। क्यों? क्योंकि जो हमारा डिस्टेंस कवर्ड है और डिस्प्लेसमेंट है दोनों सेम है, तो हमारी जो डिस क्या होगी, वेलोसिटी और एवरेज स्पीड दोनों ही क्या होंगी, इक्वल होंगी। ठीक है, अब आपको क्या निकालना है, एवरेज। एवरेज दोनों ही निकालना था आपको, लेकिन फर्स्ट केस में आपका एवरेज स्पीड और एवरेज वेलोसिटी क्या है, सेम है। ठीक है, एवरेज स्पीड इक्वल्स टू किसके बराबर हो गई, एवरेज वेलोसिटी के बराबर हो गई। ठीक है, ओके। वेल, अब एवरेज स्पीड वेलोसिटी आपको फॉर्मूला तो पता ही है कि डिस्टेंस अपॉन टाइम टेकन, तो कितना है डिस्टेंस, 300। ठीक है, और टाइम टेकन कितना है, अभी हमने निकाला 150 सेकेंड निकाला था ना, तो ये क्या आ गया, 0 से 0, 15 टू जा 30, तो आपकी क्या आ गई, 2 मीटर पर सेकेंड। ठीक है ना, तो मीटर पर सेकेंड क्या होती है, स्पीड और वेलोसिटी की क्या होती है, एसआई यूनिट होती है। बी पार्ट में देखो, बी पार्ट में ध्यान से देखो, उसके डिस्टेंस क्या है, डिस्टेंस क्या है, ज़्यादा है। बी पार्ट में क्या हो रहा, पहले वो यहाँ से गया, यहाँ गया, फिर यहाँ से यहाँ गया, है ना, तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट क्या है, चेंज हो रहा है। डिस्टेंस तो कितना हुआ, 300 गया, फिर 100 और गया, तो डिस्टेंस तो कितना हो गया, 400 हो गया। बट डिस्प्लेसमेंट अगर देखें तो डिस्प्लेसमेंट क्या हुआ, वो इस पॉइंट में पहुंचा, लास्ट में इस पॉइंट में पहुंचा ना, तो डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, एसी के बराबर हुआ। एसी की डिस्टेंस की डिस्प्लेसमेंट कितना है, 200 मीटर। तो इसमें क्या होगा, आपको डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों अलग है, तो आपको एवरेज स्पीड और एवरेज वेलोसिटी भी अलग होगी। समझ में आ रहा है, है ना। अब देखो फ्रॉम ए टू सी में देखो, A to C distance covered, अब डिस्टेंस देखो इसमें कितनी है, डिस्टेंस कवर्ड, ठीक है, डिस्टेंस कवर्ड कितनी हो रही है, 300, बैक आया वो कितना, 100 मीटर आया ना, ये मीटर ये भी मीटर, ठीक है, तो बैक आया वो 100 मीटर, तो डिस्टेंस कवर्ड आपकी कितनी हो गई, 400 मीटर। क्लियर है, ठीक। अब टोटल टाइम, टोटल टाइम भी क्या हो गया, चेंज हुआ। टोटल टाइम में देखो, टोटल टाइम पहले वो यहाँ से यहाँ तक गया था 2 मिनट 30 सेकेंड में, और उसने यहाँ क्या 100 मीटर जब वो बैक हुआ तो उसने क्या किया, 1 मिनट और लिया, 1 मिनट और लिया ना, तो हमने यहाँ पर क्या किया, 1 मिनट और प्लस कर देंगे टोटल टाइम टेकन में, ठीक है। तो हमने यहाँ पर इसको चेंज करके कितना निकाल दिया था, 150 प्लस 60, है ना, 1 मिनट को चेंज किया सेकेंड में तो क्या आ गया 60, तो ये क्या हो गया, कितना आ गया आपका 210 सेकेंड, ठीक है। तो एवरेज स्पीड निकालोगे, एवरेज स्पीड जब, जब निकालोगे तो क्या हो गया, 400 मीटर अपॉन 210 कितना सेकेंड। 0 से 0 कैंसिल, इसको आप क्या करोगे डिवाइड कर दो, 21 वन जाई, वन जाई होगा है ना, 40 है तो पॉइंट नाइन, नाइन जाई जाएगा मीटर पर सेकेंड। ठीक है, अब डिस्प्लेसमेंट देखो, सबसे पहले आपको डिस्प्लेसमेंट देखना है कि ए टू सी में डिस्प्लेसमेंट क्या हुआ। तो ए टू सी में डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, 200 हुआ है, कम हो रहा है ना क्योंकि वो यहीं तक पहुंचा, हमें इस पॉइंट को देखना है। ठीक, तो डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ देखो, फिर से लिखोगे डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट क्या है आपका 300 मीटर टोटल जो, अ, किया है माइनस 100 मीटर क्या हो गया, वो बैक आ गया है ना, तो आपका ये क्या हो गया 200 मीटर डिस्प्लेसमेंट हुआ। ठीक है, टोटल टाइम सेम रहेगा, सेम ही तो रहेगा। ठीक है, टोटल टाइम जो है क्या कितना लिया था 2, अब चेंज कर दिया तो 210 सेकेंड। ठीक है, एवरेज वेलोसिटी निकालोगे तो डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम टेकन है ना, ये फॉर्मूले मैंने नोट्स में भी लिखाए हुए हैं। तो क्या हो गया 200 अपॉन कितना 210, इसको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर क्या आ जाएगा 0.9 मीटर पर सेकेंड। ठीक है, तो ये दोनों ये क्या है NCERT के क्वेश्चंस हैं।